जी, वीडियो के स्टार्टिंग में मैं एक बात भाई करना चाहूँगा। मैं एक दफ़ा अपने एक दोस्त के साथ चला गया, कंबल बेचने वाली एक पठान की दुकान थी, तो बनी मालक की बात कर रहा हूँ मैं, साथ आपको शायद कोई वीडियो भी चलाकर दिखा रहा हूँ मैं उसी बनी मालक की जो कि अभी गिराया जा चुका है। तो वो कंबल वाले के पास गया, उसने बोला जी मैंने, उसने ना चार सौ या आठ सौ ऐसे कुछ riyal निकाले और उसको दिए। उसने ना जो रेट लगाया उस उस वक्त के हिसाब से वो बैंक की निस्बत दो रुपये कम था। तो मैंने उसको बोला पीछे से ऐसे कि ये क्या कर रहा है, वो बोला पैसा भेज रहा हूँ, वो भी पठान था। तो जब बहरहाल उसने भेजा, मैं उसके साथ बाहर निकला, मैंने उसको बोला भाई तूने ये क्या किया? वो बोलता भाई मैं ऐसे ही भेजता हूँ, हुंडी के थ्रू ये बंदा वहाँ हमारे गाँव में पहुँचा देते हैं इनके बंदे। तो मैंने बोला यार ये तो गलत है ना, एक तो आप दो रुपए कम दे रहा है, आपको रेट कम दे रहा है, ऊपर से ये इलीगल तरीका है, ये बंदा पकड़ा गया, साथ में तू भी इधर पकड़ा जाएगा, तू नहीं पकड़ा जाएगा, तेरे सारे पैसे डूब जाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। तमाम परदेसियों के लिए है जी जो Saudi Arabia में खासकर मेरे भाई बैठे हुए हैं, पाकिस्तान riyal भेजते हैं, हर बंदा riyal भेजता ही, कमाता है तो अपनी फैमिली को भेजता है, उनके लिए जी मैं शॉर्ट सी वीडियो बना रहा हूँ, इस आपको सिर्फ अपडेट कर रहा हूँ इस चीज़ से। वैसे इसमें भाई अगर कोई गुल्फ कंट्रीज़ में कहीं बैठा हुआ है, मस्कत बैठा हुआ है, ओमान बैठा हुआ है, कुवैत बैठा हुआ है, कतर बैठा हुआ है, दुबई बैठा हुआ है, शारजा बैठा हुआ है, Saudi Arabia बैठा हुआ है, यार गुल्फ कंट्रीज़ जितनी भी है ना, आप कहीं भी बैठे हुए हैं तो भाई आप वहाँ पर रहकर, ज़ाहिर सी बात है, हर बंदा पैसा मैंने आपको बता दिया पैसे तो घर भेजता ही है, riyal दरहम जो भी है जी आप घर तो भेजते हैं। तो उसका तरीकाकार क्या होता है भाई कि आप मिसाल के तौर पर बैंक के थ्रू भेजेंगे, ए, आ, कुछ भाइयों के इकामे नहीं होते हैं या इकामा एक्सपायर हो गया है तो भाई या हरूब की सूरत में, खुदा न ख्वास्ता बोलूँगा मैं, हरूब की सूरत में अगर किसी का हरूब लगे भाई तो वो भाई किसी दोस्त अहबाब की मिन्नत समाजत कर लेते हैं जिसका इकामा हो कि भाई यार मेरे पे मेरे riyal भी भेज दे यार तेरी मेहरबानी, तो वो भी उनके भी सेंड हो जाते हैं। चलो दूसरे तीसरे मंथ के बाद ही क्यों ना हो जाए, वैसे अगर आप दूसरे तीसरे मंथ के बाद भी सेंड करते हैं तो भाई फ़ायदा ही होता है, riyal ऊपर ही जा रहा है। और अभी आज का जो रेट मैंने आपको चंद घंटे पहले वीडियो लगा दी उसमें बता भी दिया है, तकरीबन चौहत्तर रुपये प्लस में बैंकों में है और पाकिस्तान में तो इस वक्त पचहत्तर पचहत्तर रुपये पचास पैसे से लेकर छिहत्तर रुपये के अराउंड में ये पाकिस्तान का रेट है जी, ठीक है जी। अच्छा ये बात यह है जी कि जो तमाम मेरे वो भाई जो Saudi Arabia से या किसी भी गुल्फ कंट्री से भाई पाकिस्तान पैसे भेज रखे हैं, लीगल तरीका मैंने आपको बता दिया है, बैंकों का है। इसके अलावा आप कहीं से भी पाकिस्तान पैसे भेजेंगे तो वो इलीगल होगा। यहाँ पर साथ में आपको इस तरफ या इस तरफ पिक्चर दिखा रहा हूँ मैं, ये आज इसके जैसी पाकिस्तान में रोज़ कार्रवाई हुई, यकीन माने पाकिस्तान में रोज़ के दस केस सामने आते हैं कि भाई ये हुंडी वाले पकड़ लिए हमने, ये जो मार्केट में बैठा हुआ था फ्राडिया इसको पकड़ लिया है, यानी कि ओपन मार्केट में जो ऐसे घूमते फिरते riyal एक्सचेंज करते हैं वो पकड़ लिए हैं। ये Saudi Arabia में ग्रुप गिरफ्तार हुए हैं, ठीक है। पिक्चर आपको दिखा रहा हूँ मैं, ये वो बंदे हैं जो हुंडी के थ्रू पैसे भेजते थे, इनके थ्रू ये बंदे पकड़े गए, इनके साथ में riyal भी डूब गया, ये बंदे पकड़े गए और इनके पास जिन बंदों का रिकॉर्ड होगा वो भी पकड़े जाएंगे आगे। अगर वो पकड़े नहीं जाएंगे तो भाई सबके सबके riyal डूब जाएंगे। मिसाल के तौर पर एक बंदे ने किसी को, जैसा कि वीडियो को स्टार्टिंग में बता चुका हूँ मैं, दो हज़ार riyal दिया हुआ है कि फलां जगह पाकिस्तान मुझे चाहिए, तो उसका भाई दो हज़ार riyal डूब गया। देखिए हुंडी के थ्रू पैसे मत भेजें, लीगल तरीके से भेजें भाई, वही बेस्ट है।